जाग चेतना जागरी जागरी, जाग चेतना जागरी जागरी। ज्ञान रश्मि को धरती पर लाने वाली, कर्म योग का पाठ पढ़ाने वाली, सत्य साधना जागरी जागरी। अहंकार के बादल छाए, कुंठित उसमें ज्ञान हमारा। जिज्ञासा के बंधन खोलो, भेंट करो उपहार तुम्हारा। वो मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा करने वाली, प्राणों में फिर अमृत को छलकाने वाली, भक्ति भावना जागरी जागरी, जाग चेतना जागरी जागरी। कहीं यज्ञ की ज्वाला दधकी, थाली में शाकल्य नहीं है। जीवन भर संचय को भटके, मन में ही संतोष नहीं है। ओ वामन की झोली भरने वाली, ओ दाता का श्रेय दिलाने वाली, त्याग प्रेरणा जागरी जागरी, जाग चेतना जागरी जागरी। कितने जगमग दीपक जलते, आँख नहीं तो व्यर्थ जले हैं। करने आए कर न सके तो जीवन तरुवर व्यर्थ फले हैं।
हरी नींव ओ बोझ उठाने वाली, जड़ चेतन को राह दिखाने वाली, धर्म धारणा जागरी जागरी, जाग चेतना जागरी जागरी। श्रद्धा संशय स्नेह घृणा के बीच झूलता जीवन झूला, धरान छोड़ी स्वर्ग न देखा, बीच गगन में उड़ता भूला। व्यर्थ द्वंद्व के ओ भेद भुलाने वाली, एक सूत्र में एक राह पर लाने वाली, सुप्त एकता जागरी जागरी, जाग चेतना जागरी जागरी। ज्ञान रश्मि को धरती पर लाने वाली, कर्म योग का ओ पाठ पढ़ाने वाली, सत्य साधना जागरी जागरी।
जय Sangh Shakti. ओम समानो मंत्र समिति समानी समानं मनः सचित्तमेषां समानं मंत्रम् अभिमंत्र एव समानेन वो हविषा जुहोमि। सबके विचार समान हो, चित्त मन से सब एक हो, ज्ञान सबको समान देता हूँ, समान सबका सम्मान हो। श्री कृष्ण भगवान ने गीता में जो ज्ञान दिया वो केवल पढ़ने से, गीता पढ़ने से समझ में नहीं आता, क्योंकि गीता का विषय आत्मज्ञान का है, कर्तव्य ज्ञान का है। और स्वयं श्री कृष्ण ने कहा कि इति गुह्यतमम शास्त्रम, ये समझने में सबसे कठिन शास्त्रों में ये गीता ज्ञान है।
उसी तरह पूज्य तनसी जी ने जो सहगान बनाए, साधना पथ जैसे कई किताबों की रचना की, वो पढ़ लेने से मात्र समझ में नहीं आता। और ये सही बात है कि विचार जितने ऊंचे हो, भाषा उतनी ही क्लिष्ट होती है, कट, समझने में कठिन होती है। एक कौवा चिड़िया की बात होती तो सादी सीधी भाषा में वो कही जाती है, मगर जहाँ आत्मज्ञान की, स्वधर्म की, तत्वज्ञान की बात हो तो वहाँ तो सीधी सादी भाषा में कहना बहुत मुश्किल है। फिर भी उसको समझना तो है। तो हमारे कई दार्शनिकों ने गीता पर अपना अपना दृष्टिकोण दिया है, उसका विवेचन किया है। उसी तरह पूज्य तनसी जी के सहगानों को समझाने के लिए हमारे श्री क्षत्रिय संघ के प्रशिक्षण शिविरों में, अर्थबोध के कार्यक्रम में उसकी चर्चा करके गीत का, सहगान का मर्म समझाया जाता है। पर क्या होता है कि हर शिविर में इस कार्यक्रम को लेने वाला केवल एक ही व्यक्ति हो, ऐसा तो होता ही नहीं। तो भिन्न भिन्न व्यक्ति अपने अपने दृष्टिकोण से उस गीत का अर्थ करेगा तो थोड़ी गड़बड़ हो सकती है। ऐसा ना हो, इसलिए एक बार इस तरह की चर्चा हो जाए तो उसके आधार पर जो चर्चा होगी उसमें एकरूपता आएगी और ये जरूरी है। अभी जो आपने सहगान सुना वो एक प्रार्थना ही है चेतना को जगाने की। इस गीत पर पूज्य नारायण सिंह जी रेडा हमारे तृतीय संघ प्रमुख श्री की उपस्थिति में चर्चा हुई थी पूज्य तन सिंह, पूज्य नारायण सिंह जी के भीतर की जो चेतना है, जिसको कुंडलिनी कहते हैं, वो जागृत हो गई थी। तो उनकी चेतना जग गई थी, तो उस पर जो चर्चा हुई होगी वो केवल बौद्धिक स्तर की नहीं हो सकती, वो अनुभूति की चर्चा होगी। और उसकी जो नोट, जो संक्षिप्त नोट है, उसको आधार बनाकर यहाँ हम इस प्रार्थना की चर्चा करेंगे। चेतना ये भीतर की एक शक्ति है और उसको जगाने की ये प्रार्थना है। हमारा जीवन अचेतन अवस्था में ही, बेहोशी में ही बीत जाता है। ऐसा ना हो, इसलिए उसको जगाना है। वैसे तो चेतना स्वयं जागृति का प्रतीक है, चेतना कभी सो सकती है, मगर यहाँ जो चेतना है उसको जगाने की प्रार्थना इसलिए की, की गई है कि हम समझ सके चेतना जगने पर कि सच्चा ज्ञान क्या है, उस ज्ञान के अनुसार जो हम कर्म कर रहे हैं वो क्या सही है, और यदि सही है तो वही सत्य साधना होती है। तो चेतना सत्य की साधना के लिए आवश्यक है और इसके बिना जो कुछ करेंगे वो केवल अर्थहीन क्रिया ही रह जाएगी। चेतना को जगाने से जगाने चाहिए। तो जो भीतर में चेतना पड़ी है, वैसे वो कोई सोई हुई नहीं होती, उसको उस पर बादल छाए हुए हैं, वो अहंकार के। जैसे ये सूर्य वो बादलों से ढका जाता है, तो सूर्य चाहे तो भी वो अपने आप बादलों से, बादलों को हटाकर बाहर नहीं निकल सकता, प्रकाशित नहीं हो सकता, प्रकाश नहीं दे सकता। बादल जब हट जाते हैं तब सूर्य का प्रकाश चारों ओर फैलता है। इसी तरह चेतना जो हमारे भीतर पड़ी है उस पर अहंकार के बादल छाए हैं। मैं हूं, मेरा है, तो ये सारी बात अहंकार की है। और अहंकार हमारा शत्रु है। ममत्व का भाव हमारा विनाश करता है, तो उसको हटाना है, मगर ये सरलता से नहीं हटेंगे, क्योंकि हमने ही इस अहंकार को स्थापित किया है, संवर्धित किया है, बलवान बनाया है और उसके प्रति हमारा मोह है। इसलिए उसको हटाने के लिए बहुत कठिन साधना करनी पड़ती है। और जब कठिन साधना से अहंकार दूर हो जाएगा, वो अंधकार का प्रतीक है, अंधकार दूर हो जाएगा तो चेतना का जो प्रकाश है, चेतना तत्व है, स्वयं प्रकाशित करके हमको अंधकार से बाहर प्रकाश में लाएगा और हम सही सही क्या है वो समझ पाएंगे। पर जो साधना हमारे लिए अहंकार को दूर करने के लिए करनी है, उसके लिए एक शर्त ये है कि पहले तो हम जिज्ञासु बने, जिज्ञासा के बंधन को तोड़ो। वो क्या है, हम सामान्य आदमी जिज्ञासा कम करते हैं, बस यूं ही सामान्य जीवन चल रहा है। सुबह में उठ जाते हैं, नित्य कर्म करते हैं, रात को सो जाते हैं, जिंदगी यूं ही पूरी हो जाती है। पर कभी सोचते ही नहीं कि जीवन क्या है, क्यों है, ये जो जीवन हम जी रहे हैं क्या ये सही अर्थ में जी रहे हैं, कौन हमको जिला जिला रहा है। ये सारी बातें इस जिज्ञासा का प्रतीक है। तो जिज्ञासा का बंधन को तोड़ना है तो वो बंधन जब दूर होंगे तो हमको अपना जीवन का स्वधर्म स्वधर्म का ज्ञान होगा।
और फिर जगने की इच्छा, उसको भेंट करना है। कहा जाता है कि मंदिर में गुरु के पास, संतों के पास, आश्रमों में खाली हाथ नहीं जाना चाहिए, कुछ न कुछ भेंट लेकर जाना चाहिए। तो जिज्ञासा नाम की एक दैवी शक्ति को जगाना है तो उसको भेंट में क्या देंगे, क्या है हमारे पास देने के लिए? तो याद रखो, बहुत कुछ हमारे पास देने के लिए है। सब, सबसे पहले तो हमारे जो हमारी कमियां हैं, दुर्गुण है, दुर्वृत्तियां हैं, उन सबको भेंट कर दो, तो वो जितना शक्ति उन सबको खा जाएगी। और जो हमारे पास सद्गुण है, सत्कर्म है, सद्विचार है, उनको भी भेंट करना है, तो उससे चेतना शक्ति और प्रकाशित होगी और हमारा काम बन जाएगा। तो ये जो जिज्ञासा है उसको बंधन तोड़े, हम कुछ उपहार में उसको भेंट करें, तो क्या होगा? प्राण प्रतिष्ठा होगी। कहाँ? किसी मूर्ति में, पत्थर की मूर्ति में नहीं। मंदिर, पूज्य तनसिंह जी ने गाया है, मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा करने वाली ये जो चेतना शक्ति है, जिसको जगाने की ये प्रार्थना है, वो मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा करते हैं। और वो मंदिर वो कोई पत्थर के मंदिर की बात नहीं है, हमारा शरीर स्वयं एक मंदिर है। और मंदिर हो तो उसमें देव देवियां की मूर्तियां होनी चाहिए ना, है। श्री कृष्ण ने कहा है ना कि ईश्वर सर्वभूतानां हृदय अर्जुन तिष्ठति। अर्जुन, सभी के हृदय में ईश्वर विराजमान है और वो हृदय हमारे भीतर में है, तो ये शरीर मंदिर बन गया ना। तो मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का मतलब है उस चेतना को जगाना। तो वो जब जागती है तो फिर कहते हैं कि अमृत को छलकाने वाली, मतलब जब चेतना जग जाती है तो सत्कार्य ही करेंगे, सही जीवन होगा, तो ईश्वर प्राप्ति होगी, तो जन्म मरण से चक्र का चक्र से हमारी मुक्ति हो जाएगी। वही अमृत है, अमृतता प्राप्त हो गई। तो ये चेतना शक्ति है वो अमृत को छलकाती है, हमको अमर बनाती है, और वही भक्ति का स्वरूप है, भक्ति का भाव है।
भक्ति क्या है? हम जो आज भक्ति के नाम पर कुछ कर रहे हैं, ये क्या भक्ति है? श्री कृष्ण ने गीता में बारहवें अध्याय में भक्ति का स्वरूप बताया। बारहवें अध्याय का नाम ही भक्ति योग है। और उसमें श्री कृष्ण ने कहा कि ऐसा ऐसा भक्त मुझे प्रिय है। भक्ति मान्य समय प्रिय, यो यद भक्त समय प्रिय। तो ऐसा श्री कृष्ण को, भगवान को जो प्रिय भक्त है, वो जो कुछ करेगा वो भक्ति है। तो हमारा जीवन हम आज जिस तरह जी रहे हैं वो उससे हम भगवान को प्रिय नहीं है, तो हमारी क्रियाएं हैं वो भक्ति नहीं बनती। तो भक्ति भावना को जगाना वही चेतना को जगाना है। और आगे कहा कि कहीं यज्ञ की ज्वाला दधकी, वो बाहरी यज्ञ की बात नहीं है ये। श्री क्षत्रिय युवक संघ स्वयं एक यज्ञ है और उसकी ज्वाला कहीं धधक रही है। मतलब क्षत्रिय युवक संघ की प्रवृत्ति चारों ओर फैल रही है और वो फैलती जा रही है, प्रसारित प्रसरती जा रही है। उसमें हमारा क्या सहयोग? हम भी, हमारा भी कोई कर्तव्य तो है ना। तो कहा कि साहब थाली में साकल्य तो है नहीं, यदि ज्वाला को प्रज्वलित रखनी है तो साकल्य मतलब होम, हवन सामग्री जो होम यज्ञ में होमी जाती है, वो चीज तो है नहीं, तो वो चीज कहाँ से मिलेगी? बाजार से नहीं, ये बाजार की चीज नहीं है, क्योंकि ये यज्ञ कोई बाहरी यज्ञ तो है नहीं, वो भीतर का यज्ञ है, वो क्षत्रिय संघ का कार्य है, वो एक यज्ञ है। तो उसके लिए हमारे माननीय संघ प्रमुख जी ने गाया है ना कि यदि ऐसी सामग्री बाहर से नहीं मिलती है तो स्वयं ही हविष्य बनकर आपको अर्पण करे, हम स्वयं हविष्य बने। तो जैसे यज्ञ में शुद्ध गाय का घी, सुगंधी और कई आहु, कई रसायन युक्त हवन सामग्री, ये सब हम यज्ञ में होमते हैं। इसी तरह हमारा जीवन पुष्टिदायक हो, सुगंधी हो, तो वो भविष्य बन जाए और आपको मतलब ईश्वर को अर्पण करना है। तो उसके लिए जिसको अर्पण करना है उस पर हमारी श्रद्धा होनी चाहिए। यदि श्रद्धा नहीं है तो एक Kshatriya संघ का, का कार्य जो ईश्वरीय कार्य है वो भले कितना ही करो, उसका जो लाभ मिलने वाला है वो नहीं मिलेगा। और हमारा जीवन देखो, जीवन भर संचय को भटके हम तो इकट्ठे करने में मानते हैं कि इतना करो, इतना भी इकट्ठा करो, इतना इकट्ठा करो, तो कर, करके इकट्ठा करके क्या करना है वो तो पता ही नहीं, और संतोष तो है ही नहीं। तो जीवन का मतलब है इकट्ठा करना नहीं है, ईश्वर ने जो दिया है उसको ईश्वर के कार्य में क्या करना है। पूज्य तनसिंह जी गाया कि ओ वामन की झोली भरने वाली। वामन क्या है? ये ईश्वर का एक अवतार है। और भक्त प्रहलाद के पौत्र बलि राजा, उसकी जो शक्ति थी वो गलत मार्ग पर जा रही थी, बह रही थी, इसलिए बलि को शक्तिहीन बना दिया। वामन का अर्थ है बोना। तो ईश्वर बिल्कुल सूक्ष्म भी हो सकते हैं, महान से महान हो सकते हैं, महतो महियान, बड़ों में से बड़े, और अणु अणुयान, वो अणु जो सूक्ष्म है, सूक्ष्म में भी वो सूक्ष्म है। तो सूक्ष्म जो होता है वो आंख से दिखता नहीं, तो संकार्य ऊपरी ऊपरी दृष्टि से हमारी समझ में नहीं आता। संकार्य है तो सूक्ष्म तत्व, तो उसके उद्देश्य को वैसे दिखता नहीं, मगर हम, हमारा जीवन का कर्तव्य है कि हम उसे पूरे करें। और हमको जब हम त्याग करेंगे तो हमको दाता का श्रेय मिलेगा। मगर याद रखें, श्रेय प्राप्ति के लिए दान करना नहीं है, कर्तव्य मान कर देना है। चेतना जागृत होगा, होगी तो वो त्याग करने की है, प्रेरणा देती है।
और वो त्याग है इदं न मम का भाव का। त्याग से कहते हैं कि जो त्यागे सो आगे। जो त्यागवीर है वही सच्चा वीर है, वो सबसे आगे रहता है। जितना अधिक त्याग उतनी ऊंचाई की प्राप्ति, और पूर्ण त्याग तो पूर्ण ऊंचाई को मतलब ईश्वर को प्राप्त करना। आगे पूज्य श्री कहते हैं कि कितने जगमग दीपक जलते, आंख नहीं तो व्यर्थ जगे जले। दीपक जलते हैं, जगमग करते हैं, मगर अंधा देखता नहीं, देख नहीं सकता। उसके लिए चाहे कितने ही दीपक जलाओ ना, कोई मतलब नहीं है। तो हमारे अंदर जो चेतना जो जग रही है, मगर उसको देखने के लिए हमारे पास आंख नहीं है। ये बाहरी चर्मचक्षु की बात नहीं है। ये जो दो आंख है उनको तो बंद करनी है। बाहरी दुनिया को देखने के लिए हम लालायित होते हैं, आंख बंद करनी ही पड़ेगी, दुनिया को देखने का मोह छोड़ना पड़ेगा, और तब जाकर हमारी एक तीसरी आंख जो ज्ञान की आंख है वो खुलेगी, और उसी आंख से, जिसको दिव्य चक्षु कहते हैं, ज्ञान चक्षु कहते हैं, उस ज्ञान चक्षु से ही भीतर की चेतना वो दिखेगी। और अंतर प्रकाश देखना वो एक हमारा जीवन का एक करणीय कर्म है, और करणीय कर्म किए बिना हमारा जीवन अधूरा ही रह जाएगा। और यदि वो नहीं कर, कर, करते हैं तो पूज्य तनसिंह जी ने एक दूसरे से गान में गाया है ना कि है करना वो न कर सके तो जीवन तरुवर व्यर्थ फल है, चाहे कितना ही प्राप्त कर लो ना तो कोई कुछ प्राप्त नहीं होगा। तो जिस कार्य करने के लिए हमको ईश्वर ने इस संसार में भेजा है वो यदि नहीं करते तो ऐसा कर्म ही जीवन का क्या करना, तो जिंदगी का क्या करे। पूज्य श्री ने पुरुषार्थ प्रेरक प्रार्थना करते गाया है कि अरे नींव वो बोझ उठाने वाली, जड़ चेतन को राह दिखाने वाली धर्मधारणा जाग रे। आप जानते हैं ना कि नींव दिखती नहीं और पूरे भवन का आधार उस नींव पर है। जितना नींव मजबूत होगी भवन उतना ही मजबूत बना रहेगा।
तो वो दिखती नहीं है, मगर वो हमको संदेश देती है कि अपने को प्रदर्शित किए बिना सब कुछ सहन करके निर्माण के कार्य में सहयोग करते रहो। जड़ चेतन की को नींव कहती है, तुम्हें ही इस धर्म धारणा, धर्म का आधार बनना है। ये चेतना जगेगी तब ही जाकर हम धर्म को धारण कर सकेंगे। वो चेतना धर्म धारणा का ही स्वरूप है, वही सच्ची चेतना है। यदि ऐसी चेतना नहीं जगती तो हमारा जीवन धरा न छोड़ी स्वर्ग न देखा, बीच गगन में उड़ना भूला। धरा न छोड़ी मतलब पृथ्वी पर, संसार में, भौतिक समृद्धि में हम जीवन भर घूमते रहे, फंसे रहे और फिर ऊंचे तो उठे नहीं। तो कहते हैं स्वर्ग तो ऊंचा है, तो स्वर्ग में, स्वर्ग पर हम जा नहीं सकेंगे। तो स्वर्ग में मतलब जो सत्य तत्व है उसकी अनुभूति नहीं होगी। और बीच गगन में उड़ना बोला, गगन में अर्थात अति ऊंची स्थिति प्राप्त करनी है, वो कर नहीं पाएंगे। और ऐसा करना हम भूल गए हैं, बेहोशी में जी रहे हैं ना। इसलिए जब चेतना जग जाती है तो फिर व्यर्थ द्वंद्व को वो भेद भुलाने वाली, फिर मेरा तेरा अच्छा बुरा ज्ञान अज्ञान सारे द्वंद्व मिट जाते हैं। एक ही तत्व रहता है, सारे भेद भूल जाते, मिट जाते हैं। और फिर एक सूत्र में एक राह पे लाने वाली सुप्त एकता जागरे, फिर एकत्व आ जाता है। एक ही सूत्र है, Sangh Shakti कलौ युगे। और एक ही राह पे ध्येय एक है तो राह एक ये वो Kshatriya संघ का। तो जब ये चेतना जगेगी, भीतर की चेतना, भीतरी ज्ञान, ईश्वरत्व जब जग जाएगा तो फिर कोई समस्या ही नहीं रहेगी।
और वही चेतना जिसको श्री कृष्ण भगवान समत्व भाव कहते हैं, समत्वम योग उच्यते, जो योग बन, योगी हम बन जाते हैं। चेतना जगने पर हम योगी बन जाते हैं। तो ये चेतना हमारे जीवन में जग जाए, बेहोशी दूर हो जाए, सच्चा या गलत वो समझ में आ जाए, जीवन निरर्थक न जिए। और इसलिए चेतना को जगाने का हमारा कर्तव्य है। इसलिए ये प्रार्थना की गई है, सभान अवस्था आ जाए, वास्तविकता को समझ ले, सत्य को समझ ले, उसकी प्राप्ति करे। ये हमारे जीवन का सही उद्देश्य है। इसलिए परमेश्वर ने हमको यहाँ भेजा है। और ये सौभाग्य ही मानो कि उस सत्य को प्राप्त करने के लिए पूज्य तनसिंह जी ने हमारे लिए श्री क्षत्रिय युवक संघ की स्थापना की। आप उस राह पर चले, हमको भी चलाए और हम चलते ही रहे, चलते ही रहे, चरैवेति चरैवेति, इस भाव को हम जीवन में लाए और जीवन का कल्याण कर ले। यही प्रार्थना के साथ जय Sangh Shakti.